नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel सत्य सनातन में। इस बार के लोकसभा चुनाव ने काफी लोगों को हैरान परेशान कर दिया है, जज्जे में डाल दिया है। जहां एक तरफ धारा 370 के लिए जान तक लड़ा देने की बात करने वाले कश्मीर के दो बड़े नेता बुरी तरीके से परास्त हुए हैं, वहीं इस धारा को हटने के बाद सबसे ज्यादा जिन क्षेत्रों में यानी कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश और हरियाणा में सबसे ज्यादा खुशी की लहर थी, उन्हीं क्षेत्रों में भाजपा को बहुत बुरी तरीके से हार प्राप्त हुई है। अब देखिए, मजेदार बात यह है कि आखिरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी बोटी बोटी करने वाला इमरान मसूद एक ही छत के नीचे एक ही संसद भवन में बैठेंगे और हो सकता है कि इमरान मसूद यहां से नरेंद्र मोदी जी को इस बात का पाठ भी पढ़ा दे कि उनको किस प्रकार से हारमोनी में सबको रखते हुए शासन प्रशासन करना चाहिए। और इस चीज को कामयाब बनाने में आखिरकार सहारनपुर की जनता ने भी काफी जी तोड़ मेहनत की है। साथ ही साथ मैं बताना चाहूंगा, खुशखबरी है कि अगर आप नीचे दिए गए पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में इस पुस्तक के लिंक पर क्लिक करके खरीदते हैं तो आपको मिलेगी दो सौ रुपए की छूट, वो भी केवल अगले 48 घंटे तक। एक तरफ जहां मेरठ से लेकर के सहारनपुर तक डबल रेलवे लाइन, लंबे चौड़े हाईवे, बेहतर कॉलेज और यूनिवर्सिटी, विद्युतीकरण और चोर लुटेरों को हुरगति देने का काम पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हुआ है, उसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी काफी हद तक वहां से साफ हो चुकी है। वहीं इस क्षेत्र को लंबे कालखंड तक अंधकार में रखने वाली कांग्रेस और समाजवादी पार्टी यहां से जीत चुकी है। केंद्र सरकार के सात मंत्री भी चुनाव हार गए हैं मित्रों, जिसमें से कि स्मृति ईरानी भी शामिल है। भारतीय जनता पार्टी ने अपने तकरीबन सैंतालीस सांसदों को फिर से टिकट दिया था और उनमें से छब्बीस चुनाव हार चुके हैं, अर्थात ये परसेंटेज भी बहुत ज्यादा बनता है। आप सभी को याद होगा कि शिवलिंग को कंडोम पहनाने वाली एक लड़की थी जिसका नाम था सयानी घोष, उसको भी हिंदुओं ने बढ़ चढ़ करके वोट दिया है और वो भी अब महादेव की नगरी से आने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से काशी के डेवलपमेंट के बारे में बात कर सकती है, उनसे सवाल पूछ सकती है और वो कह सकती है कि वहां पर आपने किस प्रकार से मंदिरों की अनदेखी की है, उस पर भी वो कैडे सवाल पूछ सकती है। खालिस्तान समर्थक दो कैंडिडेट्स पंजाब से जीत करके संसद में बैठेंगे और जो पुलिस उनके पीछे भागती थी उनको गिरफ्तार करने के लिए, अब वही पुलिस उनको सुरक्षा भी प्रदान करेगी। साथ ही लोग यह भी कहेंगे कि पंजाब खालिस्तान को समर्थन नहीं करता है और हम इस दोगलेपन को सुन करके शांति के साथ में बैठ जाएंगे और कहेंगे कि हमें नफरत नहीं फैलानी चाहिए। दूसरी तरफ आईपीएस अन्नामलाई के साथ में भीड़ तो आप लोगों ने काफ़ी देखी होगी, उनके वीडियोस में काफ़ी लोग उनके साथ दिखे, लेकिन वोट इतने नहीं आए कि वो जीत सकते। ऐसा नरेंद्र मोदी जी के इतिहास में पहली बार हुआ है कि वो अपनी सरकार को पूर्ण बहुमत नहीं दिला पाए, भले ही वो उस जमाने में सीएम रहे हों या फिर आज की तारीख में प्रधानमंत्री हों। ये अलग बात है कि वो तीसरी बार प्रधानमंत्री की शपथ 9 तारीख को संभवतः ले लेंगे, लेकिन जो कुछ हो रहा है उस पर भी हमें नज़र डालनी चाहिए। और ये पहली बार है कि नरेंद्र मोदी दूसरे पार्टियों के सहारे अपनी सरकार चलाएंगे, और वो भी वो पार्टियों के सहारे जिन पर कभी भी भारतीय जनता पार्टी विश्वास भी नहीं कर सकती है। अगर हम बसपा कैंडिडेट्स की बात करें तो उनको जो वोट्स मिले हैं उनको देख करके लग रहा है कि वो जो उनका कोर वोटर है उसने भी जाकर के समाजवादी पार्टी का ही साइकिल का बटन दबाया और उसी की झोली भरने का काम किया है, जिनके कार्यकाल में इन लोगों पर सबसे ज़्यादा जुल्म होते आए थे। लेकिन अगर सबकी नज़र कहीं पर टिकी हुई है तो वो है श्री अयोध्या जी की सीट और उस प्रांत की पांचों सीटें। पूरी दुनिया की नज़र अवध खंड की सीटों पर ही थी, लेकिन यहां ठीक विपरीत परिणाम नजर आए हैं। अवध प्रांत की 17 में से जहां 2019 में भारतीय जनता पार्टी ने 15 सीटें जीती थी, वहीं इस बार केवल 7 सीट जीत पाई है और बाकी की जो 10 हैं वो समाजवादी पार्टी और कांग्रेस ने जीती है। उस कांग्रेस ने जहां उसकी एक सीट आया करती थी, ऑक्सीजन भी प्राप्त नहीं हो रही थी, अब उसको पूरा ऑक्सीजन प्लांट मिल गया है। और अयोध्या मंडल में पड़ने वाली जो 5 सीटें होती हैं, अयोध्या, सुल्तानपुर, अंबेडकर नगर, बाराबंकी और अमेठी, इन पांचों पर भारतीय जनता पार्टी की करारी हार हुई है, करारी हार जिसको बोलते हैं। लोगों ने रिजल्ट देख करके कहना शुरू कर दिया कि भाई अयोध्या वासियों ने तो गद्दारी कर दी है। कुछ ने यह भी कहा कि ऐसे ही नहीं हम हजारों साल तक गुलाम रहे हैं। कुछ ने यह भी कहा कि अब समझ में आ रहा है कि राम मंदिर क्यों टूटा था और 500 साल तक राम मंदिर बना क्यों नहीं था। इस तरीके की चीजें बहुत लोगों ने कमेंट करके, पोस्ट करके सोशल मीडिया पर बताई हैं। महंत राजू दास महाराज ने लिखा है कि अच्छा हुआ कि रामायण में राम जी रावण से युद्ध करने के लिए बंदरों और भालुओं को ही लेकर के गए थे। अगर अयोध्या वालों को ले जाते तो सोने की लंका देख करके सोने के चक्कर में वो रावण से ही समझौता कर लेते। अर्थात कहने का मतलब ये था कि जिन लोगों ने श्री राम मंदिर को रोकने का कार्य किया, भगवान श्री राम को गाली देने का कार्य किया, उन लोगों को सपोर्ट कर बैठे थोड़े से लालच में या अपनी जाति के लालच में। जातिवादी बातों को लेकर के भी काफी लोगों ने कमेंट और पोस्ट किए हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में फैजाबाद सीट पर भारतीय जनता पार्टी की जो हार उस टाइम पर हुई है जब प्राण प्रतिष्ठा और अयोध्या शहर में भव्य भगवान श्री राम मंदिर जन्मभूमि मंदिर का भव्य उद्घाटन जस्ट कुछ महीने पहले ही हुआ था। पिछले दो आम चुनावों में उसी लोकसभा क्षेत्र से लगातार जीत के बावजूद भारतीय जनता पार्टी उम्मीदवार lallu singh की समाजवादी पार्टी के अवधेश प्रसाद से हार स्थानीय राजनीतिक गतिशीलता में एक बहुत महत्वपूर्ण बदलाव का संकेत भी दे रही है। और यहां महत्वपूर्ण चीज यह भी है कि अवधेश प्रसाद केवल एक विधायक थे और lallu singh पूर्व में भी सांसद थे। हालांकि lallu singh के खिलाफ काफी आवाजें उठ भी रही थी। अवधेश प्रसाद ने कुल पांच लाख चौवन हजार दो सौ नवासी वोट प्राप्त किए हैं और lallu singh को लगभग लगभग चौवन हजार वोटों से हराया है। स्थानीय लोगों के अनुसार इस अप्रत्याशित हार में कई कारकों ने योगदान प्रदान किया है। lallu singh की एक सबसे बड़ी गलती थी उनका वो विवादास्पद बयान जिसमें उन्होंने कहा था कि भारतीय जनता पार्टी को संविधान बदलने के लिए तकरीबन दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता है। लोग कह रहे हैं कि उन्होंने ये जो बयान था वो तेरह अप्रैल को अयोध्या के ही मिल्कीपुर में एक चौपाल में दिया था, जहां से पूर्व में वो पांच बार विधायक भी रह चुके थे। विपक्ष ने तुरंत ही इस बात को तूल देना शुरू कर दिया और आरोप लगाया कि भारतीय जनता पार्टी का जो लक्ष्य है वो एससी ओबीसी जातियों का जो आरक्षण है उसको खत्म करना है। अखिलेश यादव ने भारतीय जनता पार्टी पर एससी ओबीसी और मुसलमानों को दिए जाने वाले आरक्षण को समाप्त करने का तुरंत ही आरोप लगा दिया और उसको भुनाने में काफी हद तक वो सफल भी हो गए। और हम सब भी जानते हैं कि भारतीयों में आरक्षण को लेकर के कितना अधिक प्रेम है कि और आरक्षण के नाम पर यदि आप झूठ बोल करके किसी से वोट भी मांगते हैं तो उनको डराना कितना आसान हो जाता है। समाजवादी पार्टी ने रणनीतिक तौर पर पासी समुदाय के सदस्य यानी कि अवधेश प्रसाद को मैदान में उतारा था, जिससे कि जो दलित समाज था वो भी इनको वोट करने के लिए मजबूर हो गया। प्रसाद का जो प्रचार का नारा था, उन्होंने कहा कि अयोध्या में क्या चाहिए, ना मथुरा ना काशी, केवल और केवल अवधेश पासी। यानी कि हमें भारतीय जनता पार्टी का जो नारा है मथुरा काशी वाला, उसके चक्कर में नहीं आना है, बल्कि अवधेश पासी को चयनित करना है। राम मंदिर को लेकर के कुछ जो प्रशासनिक फैसले वहां पर हुए हैं, स्थानीय लोगों ने बताया कि उन फैसलों की भी एक बहुत बड़ी अहम भूमिका इसमें रही है। शहर में शहर का जो सड़कों का जो चौड़ीकरण का काम हुआ है, हम सभी ने बात किया कि वहां पर हाईवे निकले हैं, वहां पर बहुत विकास हुआ है, बहुत काम हुए हैं, लेकिन इन रास्तों के चौड़ीकरण में तकरीबन चार हजार से ज्यादा दुकानें ध्वस्त की गई हैं या विस्थापित कर दी गई हैं। अयोध्या के ही एक भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता के अनुसार निवासियों की शिकायत ये बात पर थी कि मुआवजे और पुनर्वास के वायदे तो बहुत किए गए, और उसके बाद में निभाने की जब बात आई तो सब लोग रफू चक्कर हो गए, जिसमें कि काफी दुकान मालिकों ने अपने आप को ठगा हुआ महसूस किया। ऐसे ही निवासियों में से एक फोटोग्राफर है जिन्होंने बताया कि वो 2020 में नए मंदिर के भूमि पूजन से पहले मंदिर के पास में एक दुकान चलाया करते थे। सड़क यहां पर चौड़ी हुई, उनकी दुकान को तोड़ दिया गया और उसके लिए सिर्फ एक लाख रुपए मुआवजा दिया गया और बाद में कहा गया कि हम नई दुकान भी आपको देंगे। कई महीने उन्होंने इंतजार किया, एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स वहां पर बना और फिर जब वो वहां पर दुकान मांगने के लिए गए तो उनसे कहा गया कि इसके लिए आपको 20 लाख रुपए देने पड़ेंगे। उन्होंने कहा कि मेरे पास में इतना पैसा नहीं था और इस प्रकार से जो मेरी आजीविका थी वो समाप्त हो गई। इस तरह से उन बहुत सारे लोगों के अंदर ये रोष था। 4000 दुकानें हैं तो आप ये मानकर चलिए कि उनके ऊपर जो डिपेंडेंट परिवार है वो भी अगर वोट करता है तो वो भी मोदी जी के खिलाफ ही वोट करेगा। स्थानीय निवासियों से बात करने पर यह बात भी पता चलती है कि इस प्रकार काफी लोगों ने इन विकास कार्यों से परेशान होकर के एकमुश्त भाजपा के खिलाफ उस कैंडिडेट को वोट किया है जो भारतीय जनता पार्टी को हराने में सबसे प्रमुख चेहरा हो सकता था। लोगों ने बताया कि वो समाजवादी पार्टी या कांग्रेस के समर्थक नहीं हैं, लेकिन अगर उन्होंने इस बार भी भारतीय जनता पार्टी को जिता दिया होता तो भारतीय जनता पार्टी को लगता कि उन्होंने यहां पर जो कार्य और जिस प्रकार से कार्य किया है वो सब कुछ सही हो रहा है और जनता ने भी उस पर जीत दिला करके अपनी मोहर लगा दी है। लोगों ने कहा कि वो हमेशा से भारतीय जनता पार्टी को वोट करते आए हैं, लेकिन ये गुस्सा प्रकट करने का उनका एक तरीका मात्र है। उनके अनुसार निवासियों को कई असुविधाओं का सामना भी करना पड़ रहा है, जैसे कई सारे ऐसे रास्ते हैं जहां पर निजी वाहनों की आवाजाही बंद हो गई है, बैरिकेड लगा दिए गए हैं, उन मार्गों को बदल दिया गया है और आगे जाने के लिए जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा चलाई गई बसें हैं उनमें चढ़ने के लिए भी काफी दूरी तय करनी पड़ती है पैदल जाकर के। अगर यही बात मुझसे पूछी जाएगी तो मैं कहूंगा कि ऐसे स्थान जितने भी होते हैं वहां पर स्टेट गवर्नमेंट अपना होल्ड लेती ही है सुरक्षा कारणों से और वहां पर वही बसें चलाई जाती हैं। चाहे आप किसी भी बड़े धार्मिक स्थल पर जाइएगा, वहां पर आप देख लीजिएगा। ये चीज मैंने खुद तिरुपति बालाजी में महसूस की है। अगर कांग्रेस की सरकार आ भी जाती है तो वो भी इस प्रकार की सुरक्षा व्यवस्था को नहीं हटा पाती। हालांकि वहां के लोगों ने बता दिया कि हमने इनको वोट इसलिए नहीं दिया कि वो इन बैरिकेड्स को हटाएंगे, बल्कि इसलिए दिया है ताकि भारतीय जनता पार्टी को लगे, पता लग जाए कि आप क्या कर रहे हैं और आपको क्या करना चाहिए था। अयोध्या वासियों के लिए ये पहला पहला अनुभव हो सकता है मेरे हिसाब से भी, और उनको काफी परेशान होना पड़ रहा होगा। फर्स्ट एक्सपीरियंस है तो उनको गुस्सा आना अवश्यंभावी है। लोगों से बात करने पर यह भी बात पता लगती है कि राम मंदिर बनने के बाद में उन्हें लगा था कि यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे जो बिजनेसमैन हैं उनका व्यवसाय अब फलेगा फूलेगा, बाहर के यहाँ पर लोग आएंगे और उन पर्यटकों के साथ में मिलकर के उनका बिजनेस उसी प्रकार से फले फूलेगा जिस प्रकार से अलग-अलग जितने भी धार्मिक स्थल होते हैं, जैसे कि हम हरिद्वार में देखते हैं स्थानीय लोगों को बहुत बिजनेस मिलता है। लेकिन यहाँ पर हुआ क्या, इसका उल्टा, बड़े-बड़े जो बिजनेसमैन थे उन्होंने आकर के वहां पर अपना बिजनेस जमाना शुरू कर दिया और स्थानीय लोगों को इससे काफ़ी नुकसान हुआ है और ख़ास करके उन चार हज़ार दुकानदारों को जो कि इसके आसपास में अपनी दुकान बना करके बैठे हुए थे। एक अन्य पत्रकार से जब बात की गई तो उन्होंने बताया कि जो हम लोगों से बात करते हैं उससे पता लगता है कि यहाँ का जो भारतीय जनता पार्टी का कैडर है वो भी भारतीय जनता पार्टी से इस समय पर थोड़ा खिन्न है। उसका कारण यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब भी एक क्षेत्र में आते हैं चुनाव प्रचार के दौरान मंदिर के लिए बलिदान देने वाले जितने भी लोग हैं उनकी अनदेखी हुई है और बार-बार उन्होंने इकबाल अंसारी का जो नाम लिया है उसकी सराहना की है। अंसारी के विषय में सभी को पता है कि वो और उसका जो अब्बा था हाशिम अंसारी, ये लोग मुस्लिम पक्ष की ओर से मुख्यवादी रहे हैं मंदिर के खिलाफ और मस्जिद के पक्ष में। जिस समय पर मंदिर का फैसला आ गया था उसके बाद में इकबाल ने इस फैसले को एक्सेप्ट कर लिया था, लेकिन फिर भी उन लोगों को इस पूरे के पूरे मैटर से दूर रखना जो कि स्थानीय लोग थे और उन्होंने इसकी पूरी लड़ाई लड़ी थी, फिर इकबाल अंसारी को फ्रंट पर रखना, ये बात जो है अयोध्या वासियों को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अखरी है, क्योंकि इकबाल अंसारी अभी तक समाजवादी पार्टी का एक पिट्ठू बनकर के काम करता रहा है। उन्होंने अपने भाषणों में भी इन सब चीज़ों को इग्नोर किया है। लोगों ने बताया किस प्रकार से उन्नीस सौ नब्बे में कार सेवकों पर सुरक्षा बलों की गोली चलने का आदेश देने वाले कुख्यात समाजवादी पार्टी के संस्थापक मुलायम सिंह यादव को पद्म विभूषण देने के साथ ही भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ स्थानीय लोगों में बहुत ज्यादा गुस्सा पैदा हो गया था। हालांकि एक अलग बात यह भी मैं मानता हूं कि उनमें से बाहर से आने वाले भी लोग काफी थे, स्थानीय लोग भी काफी थे, लेकिन जहां-जहां पर भी लोग रह रहे हैं भारतवर्ष के अंदर, वहां-वहां पर मित्रों इस फैसले का गुस्सा है कि अगर मुलायम सिंह यादव इतने ही अच्छे थे तो हम डायरेक्ट मुलायम सिंह यादव के बेटे को ही वोट दे देते हैं। ऐसा भी काफी जगह पर लोगों ने किया है और भारतीय जनता पार्टी के इस फैसले की सभी लोगों ने, हमने भी कड़े शब्दों में कड़ी निंदा की थी, घोर भर्त्सना भी हमने की थी। अब अगर नेक्स्ट पॉइंट पर हम आते हैं तो अयोध्या में भारतीय जनता पार्टी की जो हार हुई है वो असंवेदनशील विकास कार्यों, विवादास्पद राजनीतिक बयानबाजी और जो स्थानीय शिकायतें हैं उनको संबोधित ना करके, उनका निराकरण ना करके अपने चुनावी प्रचार में लगे रहना रहा है। इसके साथ ही साथ कुछ लोगों ने जो कि पैन इंडिया इंपैक्ट देखने में आ रहा है वो यह भी है कि जो भगवान श्री राम के जो वंशज हैं उनको इग्नोर किया जाना भी एक बहुत बड़ा कारण रहा है। हालांकि मंदिर के निर्माण में एक लंबे समय से चली आ रही इच्छा को पूरा किया गया है, स्थानीय लोगों में इसको लेकर के बहुत गर्व की बात भी है, लेकिन इसके लिए किए गए विकास कार्य स्थानीय लोगों के गले की फांस भी बनकर के रह गए हैं। समय रहते उन सब चीजों का निस्तारण भी नहीं किया गया है। 2024 के इस चुनाव में हमें कुछ जो चीजें पता लगती हैं वो ये भी हैं कि राष्ट्रीय मुद्दे भले ही कितने भारी भरकम क्यों ना हो, लेकिन उनके चक्कर में हमें जो स्थानीय लोगों के मुद्दे हैं उनको नहीं भूलना चाहिए। स्थानीय लोगों के भरण पोषण और उनकी भावनाओं को ध्यान में रखकर ही काम करना चाहिए। एक नए आंकड़े के अनुसार हम इस बात को समझ लेते हैं कि किस प्रकार से स्थानीय जनता घरों से बाहर निकल करके आई केवल भाजपा को हराने के लिए। उसके बाद में हम हो सकता है कि अयोध्या वासियों या अवध प्रांत के लोगों को जो भी भला बुरा लोग कह रहे हैं वो कहें, लेकिन इस यहां पर जो फैक्ट्स हैं उनको समझना अत्यंत आवश्यक है। देखिए, भीषण गर्मी हुई है। बहुत बड़े-बड़े जो चुनावी ज्योतिषी थे वो ये भी बात कह रहे थे कि लोग अपने घरों से नहीं निकल रहे, हिंदू अपने घरों से नहीं निकल रहे हैं। थोड़ा सा फैक्ट को समझिए। 2019 में फैजाबाद लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में मतदान करने वाले तकरीबन 10,87,121 लोगों में से तकरीबन तकरीबन 49% ने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया था, यानी कि ये तकरीबन बन रहे थे 5,29,021 वोट, जिससे कि भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट जीतता है, संसद में पहुंचता है। इस बार 2024 में मतदान करने वालों की संख्या वास्तव में बढ़ी है और वो 10 लाख से सीधे 11,40,661 वोट पर पहुंच गई है। लेकिन केवल 4,99,722 लोगों ने ही भारतीय जनता पार्टी को वोट किया है। इसका मतलब यह है कि लोग घरों पर नहीं रुके, वो बाहर तो निकले, वे वास्तव में अधिक संख्या में भीषण गर्मी के बावजूद भी मतदान करने के लिए तो निकले, लेकिन वो भाजपा के खिलाफ निकले हैं। चौवन हजार जो वोट ऊपर पड़े हैं वो यहीं से निकले हैं। लोग कहेंगे कि अगर यहां पर भाजपा और बसपा एक हो जाते या कांग्रेस सपा अलग-अलग लड़ते तो क्या होता? हो सकता था कि कुछ और रिजल्ट हो सकता था, लेकिन स्थानीय लोगों का इस प्रकार से आप दमन करके या उनके साथ न्याय ना करके कोई इलेक्शन जीत भी जाएंगे तो आपको अंदर से खुशी महसूस कभी नहीं हो सकती। जिन लोगों ने पिछली बार बीजेपी को वोट दिया था उनमें से कई लोगों ने इस बार वास्तव में उनके खिलाफ वोट दिया है। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या अयोध्या वासियों के लिए जो भी कुछ कह रहे हैं, क्या वो आपकी बातें ठीक हैं? अगर आपकी दुकान पर प्रहार होता है तो आप दुकान पहले जाएंगे या मंदिर के विषय में आप पहले सोचेंगे? यह कहानी सिर्फ फैजाबाद लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र की नहीं, बल्कि अयोध्या क्षेत्र की पांचों सीटों पर यही हालात रहे हैं। इन कारणों के अलावा इस बात पर भी हमें गौर करना चाहिए कि 1990 में कार सेवकों पर गोली चलाने के लिए जिम्मेदार मानने वाले मुलायम सिंह के प्रधान सचिव नृपेंद्र मिश्रा के बेटे को श्रावस्ती से भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवार भी बनाया था, लोगों ने उसको भी हराया है, अर्थात ये गुस्सा वहीं से आ रहा है। मिश्रा को ही भारतीय जनता पार्टी ने आरजेबी कंस्ट्रक्शन का मुख्य कार्यकारी और आरजेबी बोर्ड का ट्रस्टी भी बनाया था। मुलायम सिंह यादव को पद्म विभूषण के साथ साथ मिश्रा को भी 2021 में मोदी जी ने पद्म भूषण पुरस्कार दिया था। यानी कि ये सारा का सारा गुस्सा अगर लोगों में है तो वो सिर्फ दुकान विस्थापित होने का भी नहीं, कुछ और भी चीजें हैं जो साथ में जुड़ी हुई हैं। कुछ और मुद्दों के ऊपर बात कर लेते हैं। हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री सीएम योगी आदित्यनाथ जी, उनके द्वारा जितने भी सीट पर चयन करके कैंडिडेट्स दिए गए थे, इस तरीके के भी रूमर्स हैं कि जो हमारा उच्च नेतृत्व है उन्होंने उनके द्वारा दिए गए कैंडिडेट्स को ही हटा दिया। अब जैसे कि फैजाबाद का जो कैंडिडेट था उसके बयानबाजी की, इस प्रकार की बयानबाजी के साथ ही साथ और पिछले 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी के साथ ही साथ उस कैंडिडेट को समय रहते बदल देना चाहिए था, लेकिन उसको नहीं बदला गया। योगी जी महाराज के विषय में यह बात कही जाती है कि वो योगी जी हैं, शिवराज सिंह चौहान या खट्टर नहीं हैं, लेकिन फिर भी इस तरीके की चीज़ें सामने आई हैं। और आप इस बात को भी देखिए कि योगी जी महाराज के द्वारा जितना बताया जा रहा है कि जितने कैंडिडेट वो चाहते थे कि ये लोग बदल करके इन नए कैंडिडेट्स को रखा जाए पूर्ण बहुमत से भारतीय जनता पार्टी, उतनी ही सीट दूर है। अर्थात बताया जाता है कि 32 से 36 कैंडिडेट थे जो योगी जी महाराज चाहते थे, लेकिन उनको हटा करके अपने कैंडिडेट रखा गए। और अभी जो भारतीय जनता पार्टी की अवस्थिति है वो 240 सीट की है और उनको पूर्ण बहुमत यानी कि दो सौ बहत्तर से 32 सीट कम पड़ती हैं। और आप देख लेना कि जो 32 सीट कम पड़ी है इनको भरपाई करने वाले जितनी भी अलग पार्टियां आएंगी वो इनको ब्लैकमेल करेंगी और मन चाहा जो पद है वो मांगेगी। अब जैसे कि हमने शुरुआत में ही कहा था कि लास्ट में हम बात करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी को कितने मुसलमानों ने वोट दिया है। भारतीय जनता पार्टी ने अपने 5 साल के कार्यकाल में कथित तौर पर मुसलमानों को खूब तृप्त कर दिया है, जिसके कारण से सभी लोग काफी गुस्से में बैठे हुए थे। कुछ आंकड़ों के अनुसार भारतीय जनता पार्टी ने पिछले 5 साल के अंदर हजारों करोड़ रुपए की अलग से योजनाएं बना करके मुसलमानों को लाभ पहुंचाया, लेकिन कितने मुसलमानों ने जाकर के भारतीय जनता पार्टी को वोट किया उस पर एक थोड़ी सी नजर भी डाल लेते हैं और फिर आकलन करते हैं कि यदि थोड़ा कम पैसा उधर लगा करके थोड़ा पैसा अगर इधर अयोध्या जी में जिनकी दुकान या घर हटा करके विकास कार्य किए गए थे उन्हीं को दे देते, उनसे 1 लाख रुपए की जगह 20 लाख या दुकान फ्री में या 1-2 लाख रुपए में दे देते तो कितना बड़ा फर्क पड़ सकता था और तस्वीर कितनी अलग हो सकती थी।
रामपुर पोलिंग बूथ का एक उदाहरण हम लेते हैं। 100% मुस्लिम मतदाता इस सीट पर हैं और वहां पर 2322 वोट पड़े हैं। भारतीय जनता पार्टी को पता है कितने वोट पड़े हैं? जीरो। इस गांव में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत तकरीबन 532 आवास दिए गए हैं। इन 532 आवास को बनाए जाने में प्रत्येक आवास में तकरीबन तकरीबन ढाई लाख रुपए लगते हैं। अब आप ढाई लाख इंटू पाँच सौ बत्तीस करके मुझे नीचे कमेंट करके बता देना कि कितना पैसा बनता है। सभी 532 आवास मुसलमानों को दिए गए थे और उसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी को वोट कितने पड़ते हैं? जीरो। इसको कहते हैं तृप्तिकरण और इसको कहते हैं हार का बड़ा कारण। माधवी लता का जीवन सबसे ज्यादा उसकी जो उपलब्धता रही है वो ये रही है कि उन्होंने मुस्लिम महिलाओं में जाकर के उनकी खूब सहायता की है। लेकिन जब चुनाव का रिजल्ट आया तब हमें पता लगता है कि एक परसेंट मुसलमानों ने भी, महिलाएं तो छोड़ दीजिए, उनको वोट नहीं किया। भारतीय जनता पार्टी इस बात का गर्व तो कर रही है कि सैंतीस बड़ी पार्टियां मिलकर के भी भारतीय जनता पार्टी की जितनी सीट नहीं ला पाई हैं। उनका मानना है कि सैंतीस पार्टियां मिलकर के लड़ी और वो जो टोटल सीट लेकर के आई है वो थी दो सौ चौंतीस, लेकिन अकेली भारतीय जनता पार्टी को दो सौ छियालीस सीट दे दी हैं भारत की जनता ने। लेकिन इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि ये सीटें केवल और केवल हिंदुओं ने दी हैं। मुसलमानों ने भारतीय जनता पार्टी को क्या दिया जानते हैं आप? कश्मीर में हंड्रेड परसेंट मुसलमान भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ वोट करके आए हैं। बंगाल के अंदर निन्यानवे परसेंट मुसलमानों ने भाजपा के खिलाफ वोट किया है। उत्तर प्रदेश में पचानवे परसेंट मुसलमानों ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ वोट किया और पांच परसेंट में भाजपा नहीं आती है। तेलंगाना में चौरानवे परसेंट मुसलमानों ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ वोट किया है और ये छह परसेंट अन्य को दिया है, भारतीय जनता पार्टी को नहीं। आंध्र प्रदेश में पिचानवे परसेंट, बिहार में यही संख्या तिरानवे परसेंट, मध्य प्रदेश में जहां भाजपा की सभी सीट आई है वहां पर भी अट्ठानवे परसेंट मुसलमानों ने, राजस्थान के अंदर जहां पर इतने विकास कार्य मोदी जी ने किए वहां सत्तानवे परसेंट मुसलमानों ने, महाराष्ट्र के अंदर छियानवे परसेंट मुसलमानों ने भाजपा के खिलाफ वोट किया है। ये सब होने के बावजूद भी अगर लोग अयोध्या या उत्तर प्रदेश के लोगों को ही मुख्य जिम्मेदार ठहरा रहे हैं तो फिर बोलने से पहले थोड़ा सा आत्ममंथन भी करना चाहिए। जिस प्रकार से हो सकता है कि शायद भारतीय जनता पार्टी भी थोड़ा आत्ममंथन या आत्मचिंतन कर रही होगी और अपने कोर वोट बैंक के उत्थान के लिए कार्य करने के लिए संकल्पित भी वो हो रही होगी, क्योंकि जो भी विकास कार्य ऑलमोस्ट किए जाते हैं, सड़कें बनाई जाती हैं, रेलवे, मेट्रो, एनसीआरटीसी, बिजली, शिक्षा, वो सभी के लिए होते हैं, स्पेशली अपने वोट बैंक के लिए कुछ नहीं होता है। जबकि दूसरी पार्टियां अपने कोर वोट बैंक के लिए सब काम करती हैं, सबसे ज्यादा उन्हीं के लिए काम करती हैं।
अगर हिंदुओं के लिए कोई स्पेशल काम हुआ है तो उसको भी हमें अवश्य बताइएगा। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, जानकारी से भरपूर लगता है, तो इसको सबके साथ में शेयर अवश्य करें। और हमारे ढाई मोर्चे का चक्रव्यूह नाम का ये जो कोर्स है इसको भी अवश्य लें। इस पर अभी भी दो सौ रुपये की छूट चल रही है। मेरे सिंह बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।